क्या अमेरिका में राहुल गांधी ने देवता का किया अपमान? अंकल सैम के साथ मिलकर राहुल की कौन सी नई साजिश? क्या राहुल गांधी को समझना नामुमकिन है?
राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत की जनता ने नकार दी, निन्यानवे पे आके अटका दिया। वो भारत की तारीफ करने के बजाय बाहर में जाकर के, India के बाहर, भारत के बाहर जाकर भारत को गाली देना, ये लगता है चाइना के पैसे पर पलते हैं।
राहुल गांधी, अगर आप पूरी स्पीच को ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि उनकी Chinese Communist Party of India के, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के साथ में उनका एक सीक्रेट एमओयू है, इसीलिए हमेशा जब भारत और चीन के बारे में आती है वो चीन के साथ खड़े हुए देखते हैं, ना कि भारत के साथ। और राहुल गांधी कहते हैं कि वो सोशल टेंशन हिंदुस्तान के अंदर हो सकते हैं, क्या Congress पार्टी कुछ बहुत बड़ा प्लान करने का प्रयास कर रही है।
आपको बता दें कि इस वक्त राहुल गांधी अमेरिका के दौरे पर हैं, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि राहुल गांधी किसी विदेशी धरती पर जाएं और भारत के खिलाफ विवादित टिप्पणी न करें। जी हां, एक बार फिर से ऐसा ही मामला देखने को मिला जब अमेरिका पहुंच करके राहुल गांधी ने न सिर्फ चाइना की तारीफ की, भारत को लेकर के कई सारे विवादित बयान दिए, बल्कि उन्होंने तो अब देवताओं को लेकर के भी बयान दे दिया। उन्होंने देवता को लेकर के अपनी एक नई परिभाषा गढ़ी, जिसके बाद सोशल मीडिया पर जम करके जनता का आक्रोश राहुल गांधी के खिलाफ देखने को मिल रहा है। दरअसल आपको बता दें कि सिर्फ जनता ही नहीं, बल्कि जिस तरीके से राहुल गांधी ने आरएसएस को लेकर के चाइना की तारीफ की है और इसके अलावा देवता को लेकर के जो बयान दिया है, उसके खिलाफ BJP का भी गुस्सा फूट पड़ा है। BJP के भी तमाम नेताओं ने राहुल गांधी के इस बयान की निंदा की है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी को लेकर के अंकल सैम ने यह कहा है कि राहुल गांधी को पप्पू नहीं समझा जाना चाहिए, बल्कि वो तो एक बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, एक बहुत बड़े रणनीतिकार हैं। हालांकि जिस तरीके से सैम पित्रोदा ने उनकी ये तारीफ की है, तो एक बार फिर से BJP ने इस पर चुटकी ले ली है। आपको बता दें, दरअसल देवता को लेकर के अपनी एक परिभाषा बताते हुए राहुल गांधी ने यह कहा कि आप शिव के विचार को जानते हैं, जब वे कहते हैं कि शिव संहारक है तो किसका विनाश कर रहे हैं? खुद का। यही विचार है। वो अपने अहंकार, अपनी संरचना, अपनी मान्यताओं को नष्ट कर रहे हैं। इसलिए भारतीय राजनीतिक विचार और कार्य सभी भीतर की ओर जाने के बारे में है। यानी कि उन्होंने ये कहा है कि जो देवता होता है वो खुद का ही संहारक होता है। अब उनके इस बयान को लेकर के सोशल मीडिया पर लोगों की टिप्पणी देखने को मिल रही है और लोगों का ये कहना है कि आखिर क्यों राहुल गांधी विदेशी धरती पर जाकर के इस तरीके की बयानबाजी करते हैं। आपको बता दें, दरअसल विदेशी धरती पर राहुल गांधी का एक और बयान सामने आया है जिसने कि बहुत बड़ा विवाद खड़ा कर दिया है। दरअसल यहां पर राहुल गांधी ने राष्ट्रगान को लेकर के जिक्र किया, भारतीय राष्ट्रगान के बारे में बोलते हुए कहा कि कैसे हिंदी भाषी और जो साउथ के लैंग्वेज है, मलयालम हो, तेलुगु हो, इसमें एक अलग ही युद्ध छिड़ा हुआ है और लोग अपनी अपनी भाषाओं को बेहतर बताते हैं। अब राहुल गांधी ने जब ये बयान दिया तो सोशल मीडिया पर राहुल गांधी के खिलाफ एफआईआर को लेकर के भी मांग उठ गई है। दरअसल आपको बता दें कि यहाँ पर जनता ये कह रही है कि राहुल गांधी के खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए के तहत केस दर्ज किया जाना चाहिए, क्योंकि राहुल गांधी इस तरीके से बयान दे रहे हैं जिससे कि लोगों के बीच में तनाव की स्थिति हो सकती है। दरअसल आपको बता दें कि राहुल गांधी ने भारत और अमेरिका की तुलना करते हुए कहा कि अक्सर लोग कहते हैं कि हम दो, यानी कि भारत और अमेरिका सबसे बड़े लोकतंत्र हैं, लेकिन हम एक और महत्वपूर्ण बात साझा करते हैं, हम दोनों राज्यों के संघ हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसका राष्ट्रगान हमने भी बजाया, इसका एक प्रमुख उदाहरण है कि हमारे संविधान में यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि भारत यानी कि भारत राज्यों का संघ है, जिसका अर्थ है संयुक्त राज्य अमेरिका की तरह कोई भी राज्य दूसरे राज्य से श्रेष्ठ नहीं है, कोई भी धर्म दूसरे धर्म से श्रेष्ठ नहीं है और कोई भी भाषा किसी अन्य भाषा से श्रेष्ठ नहीं है। राहुल गांधी ने कहा कि भारत में हिंदी और अन्य भाषाओं के बीच युद्ध भी छिड़ा हुआ है। दरअसल आपको बता दें कि जिस तरीके से ये बयान दिया गया है, साफ तौर से ये कोई पहला विवाद नहीं है जब राहुल गांधी इस तरीके से विवादित और बेतरतीब बयानबाजी करते हुए नजर आए हों। अब लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को पप्पू बताना एकदम गलत है। कई विषयों पर उनकी गहरी समझ है, उनके पास एक विजन है, ये मानना है इंडियन ओवरसीज Congress के चेयरमैन सैम पित्रोदा का। दरअसल आपको बता दें कि News एजेंसी एएनआई के मुताबिक पित्रोदा ने कहा कि कभी-कभी राहुल गांधी को समझ पाना आसान नहीं होता। इस पर राहुल को पप्पू कहकर तंज कसने वाली BJP ने एक बार फिर से निशाना साधा है। दरअसल राहुल गांधी जिस तरीके से विदेशी धरती पर हैं और उनकी जो बयानबाजी हो रही है या फिर देश के अंदर राहुल गांधी को लेकर के जो पप्पू वाली इमेज है, इसको क्लियर करने की कोशिश सैम पित्रोदा की ओर से की जाती है। बता दें कि सैम पित्रोदा कहते हैं कि राहुल गांधी के पास एक ऐसा विजन है जो BJP द्वारा करोड़ों रुपए खर्च करके प्रचारित किए जाने वाले विजन से बिल्कुल अलग है। मैं बता दूं कि वे कोई पप्पू नहीं है, वे अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं, किसी भी विषय पर उनकी गहरी सोच है और वो अच्छी खासी सोच रखने वाले रणनीतिकार हैं और कई बार उन्हें समझ पाना बहुत आसान नहीं होता। अब सैम पित्रोदा के इस बयान पर BJP आईटी सेल के हेड अमित मालवीय ने कहा कि राहुल गांधी को समझना कभी-कभी आसान नहीं होता। उनके गुरु सैम पित्रोदा कहते हैं, खैर ज्यादातर समय ऐसा ही करें, उनकी गलतियां ही ऐसी ही होती है जिनसे कहानियां बन जाती हैं। आपको बता दें, वहीं अगर राहुल गांधी के बयानों का जिक्र करें तो यहां पर राहुल गांधी ने चाइना की भी जमकर तारीफ की है और कहा है कि भारत में कैसे बेरोजगारी की स्थिति काफी ज्यादा बढ़ती जा रही है। दरअसल राहुल गांधी ने कहा कि भारत में रोजगार की समस्या है, ऐसा इसलिए क्योंकि हमने प्रोडक्शन पर ध्यान नहीं दिया। भारत में सब कुछ मेड इन चाइना है, चीन के प्रोडक्शन पर ध्यान दिया है, इसलिए चीन में रोजगार की दिक्कतें नहीं है। अब राहुल गांधी के इस बयान को लेकर के जमकर विवाद देखने को मिल रहा है। BJP के तमाम नेता राहुल गांधी और Congress पार्टी पर हमलावर नजर आ रहे हैं। इस बीच केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि भारत की तारीफ करने के बजाय राहुल गांधी भारत के बाहर जाकर भारत को ही गाली दे रहे हैं, चीन की तारीफ कर रहे हैं। लगता है कि वे चीन के पैसों पर पल रहे हैं, तभी वे बाहर जाकर चीन का प्रचार कर रहे हैं। ऐसे लोगों पर देशद्रोह का मुकदमा चलाना चाहिए जो भारत के बाहर जाकर के भारत की निंदा करते हैं और दुश्मन देशों की तारीफ करते हैं। सुनिए गिरिराज सिंह का ये बयान।
राहुल गांधी जो युवराज हैं और तीसरी बार भी Congress को राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत की जनता ने नकार दी, निन्यानवे पे आके अटका दिया। और ये दुनिया में जाकर के जो भारत आज मेक इन India के रूप में, जो भारत इनके कार्यकाल में डिफेंस इंपोर्ट होता था वो एक्सपोर्ट कर रहा है, वो भारत जो देश में 19 लाख करोड़ का इंपोर्ट था वो आज 80 लाख करोड़ पे पहुंच गया। वो भारत की तारीफ करने के बजाय बाहर में जाकर के, India के बाहर, भारत के बाहर जाकर भारत को गाली देना, ये तो लगता है चाइना की तारीफ करना, दुश्मन देश की तारीफ करना, ये लगता है चाइना के पैसे पर पलते हैं और चाइना की ही बात ब्रांडिंग करने के लिए ये बाहर में जाके चाइना का ब्रांडिंग कर रहे हैं। इन पर तो ऐसे लोगों को अगर कानून भारत में नहीं होता, अगर Modi जी संविधान की रक्षा नहीं करते, तो ऐसे लोगों को देशद्रोह का मुकदमा चलाना चाहिए जो भारत की निंदा भारत के बाहर जाके करे, भारत को बदनाम करे और दुश्मन देशों की तारीफ करे। उनको नहीं मालूम है आरएसएस जब इनकी दादी इकहत्तर का पाकिस्तान से लड़ाई था, उस समय आरएसएस की भूमिका दादी से जाकर के अब ऊपर जाके पूछने का कोई टेक्नोलॉजी हो तो जाके पूछें या इतिहास के पन्नों में देखें। आरएसएस को जानने के लिए राहुल गांधी को कई जन्म लेना पड़ेगा।
देशद्रोही कोई आरएसएस को नहीं जान सकता। जो बाहर में जाकर के देश की निंदा करे वो आरएसएस को नहीं जान सकता। राहुल गांधी लगता है भारत को बदनाम करने के लिए ही विदेश जाते हैं। राहुल गांधी को मैं बार बार कह रहा हूं, आरएसएस को समझना इस जन्म में तो वो नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि आरएस आरएसएस भारत की संस्कार और संस्कृति से पैदा हुई है। अगर भारत के संविधान को प्रधानमंत्री माथे पर नहीं लगाते और आज तो राहुल गांधी जैसे लोग जो देश को बदनाम करने के लिए ही आए हैं, तीसरी बार मैं भी भारत की जनता ने नकार दिया, निन्यानवे सीट पे लाके अटका दिया, तो आज राहुल गांधी भारत की निंदा करने के लिए, भारत को बदनाम करने के लिए ये जेल में होते।
इसके अलावा आपको बता दें कि BJP के नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने भी राहुल गांधी के इस बयान पर जोरदार निशाना साधा है। सुनिए मुख्तार अब्बास नकवी क्या कह रहे हैं।
देखिए, ये इस वक्त जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे है और इस कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे जब व्यक्ति होता है तो देश की अपेक्षा होती है, समाज की अपेक्षा होती है और पूरी दुनिया की भी अपेक्षा होती है कि अनगाइडेड डींग की जगह गाइडेड डिग्निटी का डिमॉन्स्ट्रेशन करें, प्रदर्शन करें। लेकिन क्योंकि उनके अकल और उनके दिमाग में तो जो है वो पूरी तरह से जो है नकारात्मकता और निगेटिविटी भरी हुई है, इसलिए चाहे वो किसी भी पोस्ट पे जाएंगे तब भी जो है वो इसी तरह के डींगबाजी करेंगे, इस तरह के भ्रम और भय का माहौल पैदा करने की कोशिश करेंगे और देश को बदनाम करने की कोशिश करेंगे। इसलिए क्योंकि कुछ लोगों को ये गलतफहमी है कि jack of all master of none, और जब प्रोफेसर अगर उनके इस तरह के हो प्रॉम्प्टर प्रोफेसर, तो वो इसी तरह की भाषा बोलते हैं, और वो प्रॉम्प्टर प्रोफेसर जो चाइनीज वर्जन हो तो, तो फिर तो चाइना का आलाप करते हुए जरूर दिखाई पड़ेंगे। देखो, यहाँ तो ये सब चीजें जो है बकवास बहादुरी कर चुके थे ना, उसमें मन नहीं भरा तो आप जो है वो अमेरिका में जाकर के और फिर कर ब्रिटेन में जाकर के और फिर ऑस्ट्रेलिया में जाकर के इस तरह की बकवास बहादुरी करके क्या आप हासिल कर लेंगे? इस बकवास बहादुरी से आप अपना खुद का बंटाधार कर रहे हैं। आपको ये अगर लग रहा है कि आपको जो है वो लीडर ऑफ the opposition जो है वो आप बन गए हैं, या आपको जो है वो जनता ने निन्यानवे सीटें दे दी हैं, तो आपको जो है वो निन्यानवे जुर्म और निन्यानवे जो है वो बेवकूफियां करने का जो है वो सर्टिफिकेट मिल गया है, ऐसा नहीं है। इसलिए आप जो है वो भारत को दुनिया के सामने कमजोर दिखाएंगे, भारत को दुनिया के सामने जो है उसके बारे में भय और भ्रम का माहौल पैदा करेंगे, भौकाल भौकाल खड़ा करने की कोशिश करेंगे और कहेंगे जी चाइना तो महान है और भारत जो है वो बिल्कुल बेकार है। तो ये जो आपकी सोच है, तो अगर अपर स्टोरी कभी कभी जो है वो खाली होती है तो फिर वो रेंट पे भी कोई नहीं लेने को तैयार होता।
इसके अलावा प्रदीप भंडारी ने तो साफ तौर से ये तक कह डाला कि राहुल गांधी और Congress पार्टी ने चाइना के साथ एक सीक्रेट एमयू पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसकी वजह से वो लगातार चाइना की तारीफ करते हैं और भारत के साथ उनकी तुलना करते हैं। सुनिए प्रदीप भंडारी का ये बयान।
ये राहुल गांधी बहुत ही बड़े झूठे हैं और राहुल गांधी की पूरी की पूरी मंशा सिर्फ चीन प्रेम की और भारत अपमान की है। ये विश्व अच्छी तरीके से जानते हो। अगर आप गूगल करेंगे तो आप पाएंगे कि चीन के अंदर जो यूथ अनएम्प्लॉयमेंट का रेट है वो 17 परसेंटेज पहुंच चुका है और भारत आज एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में आगे बढ़ रहा है प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi के मेक इन India के प्रोग्राम के अंदर। आज हम मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के अंदर हम लीडर बन चुके हैं। सो, राहुल गांधी अगर आप पूरी स्पीच को ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि उनकी Chinese communist party of India के चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के साथ में उनका एक सीक्रेट एमओयू है, इसीलिए हमेशा जब भारत और चीन के बारे में आती है वो चीन के साथ खड़े हुए देखते हैं, ना कि भारत के साथ। राहुल गांधी यही नहीं रुकते हैं, वो भारत के लीगल सिस्टम पे भी अटैक करते हैं क्योंकि वो बेल पे बाहर है। आज उन्होंने हिंदुस्तान के लोकतंत्र पे भी हमला किया है और राहुल गांधी कहते हैं कि वो सोशल टेंशन हिंदुस्तान के अंदर हो सकते हैं, क्या Congress पार्टी कुछ बहुत बड़ा प्लान करने का प्रयास कर रही है। इन सबसे यही बात स्पष्ट हो गई है कि राहुल गांधी की मंशा सिर्फ डिवाइड एंड रूल की है, उनकी मंशा भारत के अंदर लोगों को लड़ाने की है जिससे कि वो पावर में आ सके, और इनकी मंशा चीन और बाकी के मुल्कों के एजेंडे को भारत के अंदर बढ़ाने की, ना कि भारत के एजेंडे के बारे में बात करना। इसीलिए इनको 2014, 19 और 24 में भारत की जनता ने रिजेक्ट किया था और आने वाले समय में 2029 के अंदर भी भारत की जनता प्रधानमंत्री Narendra Modi को चुनेगी, ना कि राहुल गांधी को, जिनकी मंशा भारत विरोध और भारत के बारे में झूठ बोलने की है। देखिए, राहुल गांधी की पार्टी वही पार्टी है जिसके अंदर अगर कोई एक महिला कास्टिंग काउच की बात करती है तो उनको सस्पेंड कर दिया जाता है। राहुल गांधी की पार्टी वही पार्टी है कि जिनके अलायंस पार्टनर अगर एक 14 साल की बच्ची का रेप करता है तो राहुल गांधी उस पर चुप रहते हैं। राहुल गांधी की पार्टी वही पार्टी है कि जब बंगाल में आरजी कार का रेप और मर्डर केस होता है तो ना प्रियंका वाड्रा का लड़कियों लड़ सकती हूँ के थ्रू वो जाती है, ना राहुल गांधी वहां पहुंचते हैं। राहुल गांधी की पार्टी वही है कि जब इनके अलायंस पार्टनर उत्तर प्रदेश के अंदर एक रेप के इंसिडेंट में एक्यूज पाया जाता है तो राहुल गांधी शांत रहते हैं। राहुल गांधी की पार्टी वही पार्टी जम्मू कश्मीर के अंदर जिसने दलितों के हक छीना था। राहुल गांधी की पार्टी वही पार्टी जिसने महिलाओं को जम्मू कश्मीर के अंदर 70 सालों तक उनका हक नहीं दिया। तो राहुल गांधी जो कहते हैं वो झूठ कहते हैं और इसीलिए हिंदुस्तान की महिलाओं ने, दलितों ने, ओबीसी ने, एसटी ने उनको 2024 में रिजेक्ट किया था। और राहुल गांधी की पार्टी जिसने इस देश में इमरजेंसी लागू की और संविधान का का तहस नहस कर दिया, उनके सामने वो उनका झूठ देश की जनता के सामने एक्सपोज हो चुका है। तो राहुल कितना भी बोले मैं समझ सकता हूं, क्योंकि उनकी मंशा भारत प्रेम नहीं है, उनकी मंशा दूसरे मुल्कों की पावर्स के एजेंडे को भारत के अंदर आगे बढ़ाना है।
आपको बता दें, जिस तरीके से राहुल गांधी अमेरिका दौरे पर हैं और उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए तमाम विषयों पर बयान दिया और इसके अलावा उन्होंने ये तक कह डाला कि कैसे लोकसभा 2024 के चुनाव के नतीजे जैसे ही आए, इसके चंद मिनटों के बाद लोगों के जहन से BJP और आरएसएस का डर खत्म हो गया है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी की ये जो बयानबाजी है वो लगातार विवादों का विषय बनती जा रही है। न सिर्फ BJP नेता इसको लेकर के आपत्ति जाहिर कर रहे हैं, बल्कि देश की आम जनता भी राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रही है, एफआईआर दर्ज करने की मांग कर रही है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।